Dhyeya TV में आप सभी का स्वागत है। न्यूज़ दिस आवर प्रोग्राम में हम बात करेंगे dbGENVOC की। National Institute of Biomedical Genomics यानी NIBMG कल्याणी ने मुंह के कैंसर में जीनोमिक बदलाव का एक डेटाबेस तैयार किया है। ये दुनिया में अपने प्रकार का पहला डेटाबेस है। NIBMG ने इस डेटाबेस, जिसे dbGENVOC कहा गया है, को सार्वजनिक तौर पर उपलब्ध कराया है। dbGENVOC ओरल कैंसर के जीनोमिक वेरिएंट्स का ब्राउज करने योग्य ऑनलाइन डेटाबेस है और इसे मुफ्त उपलब्ध कराया गया है। इस रेपोजिटरी को भारत और दक्षिण पूर्व एशिया के विभिन्न क्षेत्रों के नए ओरल कैंसर रोगियों के विभिन्न डेटा के साथ सालाना अपडेट किया जाएगा। ओरल कैंसर भारत में पुरुषों में पाया जाने वाला कैंसर का सबसे प्रचलित रूप है, जो मुख्य रूप से तंबाकू चबाने के कारण होता है। तंबाकू चबाने से ओरल कैविटी में कोशिकाओं की आनुवंशिक सामग्री में परिवर्तन होता है। ये परिवर्तन यानी म्यूटेशन ओरल कैंसर का कारण बनते हैं। ओरल कैंसर को संचालित करने वाले आनुवंशिक परिवर्तनों की पहचान करने के लिए अनुसंधान जारी है। इस तरह के संचालक परिवर्तन आबादी के बीच परिवर्तनशील हो सकते हैं। ह्यूमन पैपिलोमा वायरस यानी एचपीवी से भी ओरल कैंसर होने के मामले देखे गए हैं। सुपारी में सबसे ज़्यादा कैंसर कारक तत्व अरिकाडाइन और अरिकोलाइन एसिड होता है, जिससे ओरल कैंसर होता है। बता दें कि NIBMG भारत सरकार के जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा वित्त पोषित एक स्वायत्त संस्थान है। ये पश्चिम बंगाल के कल्याणी में स्थित है। और अब नज़र डालते हैं इस कार्यक्रम पर आधारित प्रश्न पर। National Institute of Biomedical Genomics यानी NIBMG के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, NIBMG भारत सरकार के जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा वित्त पोषित एक स्वायत्त संस्थान है। कथन दो, हाल ही में इसने मुंह के कैंसर में जीनोमिक बदलाव से संबंधित एक डेटाबेस तैयार किया है। उक्त में कौन सा अथवा कौन से कथन सत्य हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, अथवा डी इनमें से कोई नहीं। आप अपने उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं।